हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बहुत सारी इंपॉर्टेंट खबरें आ रही हैं दोस्तों, जो कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ और इंपॉर्टेंट अपडेट हैं जो मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा इसी तरह की ऑथेंटिक और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन आ गई है। ऑली बोर्ड की तरफ से दोस्तों बिल्कुल फ्री में आ गया है mock test UP triple S C PET परीक्षा के लिए। दोनों भाषाओं में ये अवेलेबल है, चाहे वो अंग्रेजी हो या फिर हिंदी हो। बिल्कुल फ्री में आप ये टेस्ट दे सकते हैं। UP triple S C PET के सिलेबस पर ही आधारित ये mock test डिज़ाइन किया गया है। प्रश्नों का आपको यहाँ पर विस्तृत हल भी मिलेगा और आपके परफॉर्मेंस का एनालिसिस भी यहाँ पर किया जाएगा। तो अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने के लिए पीईटी का आप ये mock test जरूर दीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो आज का हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Aided Junior परीक्षा अपडेट के बारे में। Aided Junior परीक्षा तिथि का इंतज़ार लाखों छात्र उत्तर प्रदेश के कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों अभी आपका इंतज़ार और लंबा होने वाला है। चूँकि इस भर्ती पर बहुत सारे कोर्ट केस हुए हैं, इसी वजह से इसकी परीक्षा तिथि का ऐलान नहीं किया जा रहा है। तो बहुत सारे मामले हैं, उसी में एक मामला है पचास परसेंट ग्रेजुएशन में बाध्यता। एनसीटीई ने ऐसी बाध्यता को समाप्त कर दिया था। इसके बावजूद जो नोटिफिकेशन जारी हुआ उसमें पचास परसेंट अनिवार्य कर दिया गया, स्पेशली बीएड के छात्रों के लिए। छात्र चले गए कोर्ट में और इस मामले की सुनवाई दोस्तों कल के डेट में हुई है। ऑनरेबल जज राजेश सिंह चौहान जी की बेंच में इसकी सुनवाई हुई। डिटेल्स आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। सुनवाई के बाद क्या हुआ आप लोगों को पता ही होगा। जब एक बार मामले कोर्ट में चले जाते हैं तो डेट पर डेट, तारीख पे तारीख लगती रहती है। एक बार फिर से तीन सप्ताह का समय दिया गया है शासन को और तीन सप्ताह में काउंटर एफिडेविट मांगा गया है। अगली डेट इसकी लगा दी गई है नौ अगस्त को। तो नौ अगस्त को एज अ फ्रेश केस इसे लिस्ट किया जाएगा और इसकी सुनवाई होगी। चौदह जुलाई को इसकी सुनवाई हुई थी, मामला लगा हुआ था। नेक्स्ट डेट अगस्त में अब है। अब देखना होगा कि अगली सुनवाई में इसमें क्या होता है। साथ ही साथ एक और मामला है मैनेजर वाला, ये भी कोर्ट में चल रहा है। पहले आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों कि Aided Junior में जो शिक्षक भर्ती है वो मैनेजर अपने थ्रू करवा लेते थे, जुगाड़ से पैसे वगैरह लेन देन करके। लेकिन अब इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया योगी सरकार के द्वारा और नियुक्ति का जो पावर है वो सरकार ने अपने हाथ में ले लिया। ये मामला भी कोर्ट में है। इसी वजह से एग्ज़ाम डेट को अनाउंस नहीं किया जा रहा है। जैसे ये सब मामले निपट जाएंगे एग्ज़ाम डेट आपका आ जाएगा। तो फिलहाल आप लोग टीजीटी की तैयारी करिए, अगर आपने आवेदन किया है तो टीजीटी के बाद ही Aided Junior की परीक्षा कराई जाएगी।
चलिए बात करते हैं UPTET 2020 notification के बारे में। कई दिनों से इसके बारे में कोई खबर नहीं आ रही थी, लेकिन दोस्तों अब अच्छी खबर आ गई है। तो UPTET 2020 notification निकालने का प्रस्ताव पीएनपी के द्वारा शासन को भेज दिया गया है। तो ये खबर मिल चुकी है। पीएनपी के नए सचिव साहब जो पी को ज्वाइन कर चुके हैं, सभी चीज़ें वो समझ गए हैं और अब जो नया प्रस्ताव है वो पीएनपी ने शासन को भेज दिया है। जैसे ही शासन की तरफ से मंजूरी मिलती है, इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। तो UPTET के नोटिफिकेशन में काफ़ी डिले हुआ, पहले लॉकडाउन कोरोना की वजह से, फिर पंचायत चुनाव की वजह से। अब लेकिन दोस्तों इसका नोटिफिकेशन जल्द निकाला जाएगा और परीक्षा भी आपकी जल्द ही कराई जाएगी। सितंबर में चांसेस हैं कि UPTET का एग्ज़ाम आपका करा लिया जाएगा। बात करें प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में कि भर्ती आने वाली है या नहीं, तो दोस्तों शासन की तरफ से अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की जा रही है प्राथमिक में नई भर्ती निकालने के लिए। इतना धरना हुआ, इतना हल्ला हुआ, लेकिन कहीं से भी किसी के द्वारा आश्वासन नहीं दिया गया कि प्राथमिक में कोई भर्ती आगे आने वाले समय में देखने वाले हैं। तो अभी भी आपको संघर्ष करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक कहीं से भी ये जानकारी नहीं मिल रही है कि प्राथमिक में कोई भर्ती आएगी। छात्र अब इंतज़ार कर रहे हैं UPTET के लिए और TGT, PGT और PET परीक्षा की। जैसे ही एग्ज़ाम समाप्त हो जाएंगे, एक बड़ा धरना प्रदर्शन देखने को मिलेगा। तो 20 अगस्त के PET के बाद प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए एक बड़ा धरना होगा। सभी छात्र संगठन एकजुट हो गए हैं और इसके बारे में आपको आगे भी अपडेट दी जाएगी। अब बात करते हैं पीईटी लास्ट डेट के बारे में। पीईटी लास्ट डेट को लेकर भी मामले कोर्ट में चल रहे हैं। सुनवाई दोस्तों इसकी हुई और अगली डेट इसमें लगा दी गई है 28 जुलाई की। सरकारी वकील के न आने के कारण मामले में कुछ खास नहीं हो पाया कोर्ट में और 28 जुलाई को इसकी अगली डेट लगी है। अब देखना होगा इसमें आगे क्या होता है। यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से साफ साफ मना कर दिया गया है कि पीईटी की लास्ट डेट नहीं बढ़ाई जाएगी, क्योंकि उनको 20 अगस्त को ही परीक्षा करानी है। छात्रों की ये मांग है कि आप परीक्षा को डिस्टर्ब ना करें, 20 अगस्त को ही कराइए, लेकिन हमें मौका दीजिए, हम भी फॉर्म भरना चाहते हैं। लाखों छात्र फॉर्म भरने से वंचित रह गए हैं, इसी वजह से ये भर्ती कोर्ट गए हैं। अब थोड़ा सा इंतजार इसमें और करना पड़ेगा, देखना होगा इसमें क्या फाइनल फैसला निकल कर आता है। चलिए बात करते हैं TGT PGT भर्ती 2021 की। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा पंद्रह हज़ार एक सौ अंठानवे पदों पर टीजीटी और पीजीटी की भर्ती कराई जा रही है। परीक्षा तय समय पर अगस्त में होगा। एक बार आप परीक्षा का पैटर्न देख लीजिए ताकि आपको एग्ज़ाम में कोई दिक्कत ना आए। पहले टीजीटी में इंटरव्यूज़ होते थे, लेकिन अब उसे समाप्त कर दिया गया है। हालांकि पीजीटी में इंटरव्यू होगा। तो जो नया एग्ज़ाम का पैटर्न है वो मैं आपको दिखा देता हूं ताकि चीज़ें बिल्कुल क्लियर रहें। ये है दोस्तों टीजीटी का एग्ज़ाम पैटर्न। एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होगा, यूपी के सभी पचहत्तर ज़िलों में होगा। एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लिखित परीक्षा होगी। बहुत सारे छात्र लिखित परीक्षा को लेकर कंफ्यूज हो जाते हैं। लिखित परीक्षा दोस्तों वो एमसीक्यू वाला ही एग्ज़ाम है। लिखित परीक्षा का मतलब कि आपको जाना है और पेपर देना है।
तो एमसीक्यू होगा, यानी सभी प्रश्न बहुविकल्पी होंगे। ओएमआर सीट पर आपको अपने रिस्पांस को दर्ज कराना होगा। परीक्षा के लिए आपको कुल दो घंटे का समय मिलेगा और 125 सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो 120 मिनट में 125 सवाल आपको हल करने हैं। कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। एक सवाल चार नंबर का होगा। तो टीजीटी का कुल पूर्णांक 500 नंबर का है और ये जो 500 नंबर है ये पूरा पूरा आपके पेपर से ही होगा। चलिए देख लीजिए पीजीटी 2021 का भी एग्ज़ाम पैटर्न, सब कुछ यहाँ पर सेम है। यहाँ पर सिर्फ बदलाव एक है, एक सवाल का यहाँ पर 3.4 नंबर दिया जाएगा, जबकि टीजीटी में चार नंबर था। तो यहाँ पर 125 सवालों के लिए कुल 425 नंबर होगा और जो बचा हुआ 75 नंबर है उसमें 50 नंबर इंटरव्यू और 25 नंबर वेटेज के आधार पर दिया जाता है। तो सवाल दोनों जगह आपको 125 ही करने हैं, इसका आपको ध्यान रखना है। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, मैंने आपको बता ही दिया। एक और अपडेट है बीएड प्रवेश परीक्षा से संबंधित। एग्ज़ाम देने के लिए आपको कोविड रोधी किट का प्रयोग करना होगा। उत्तर प्रदेश बीएड प्रवेश परीक्षा 2021 जो कि 30 जुलाई को होना है, उत्तर प्रदेश के सभी 75 जिलों में ये एग्ज़ाम होगा। पाँच लाख इक्यानवे हज़ार तीन सौ पाँच अभ्यर्थी इसमें रजिस्टर्ड हैं। कुल चौदह सौ छिहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं और इस बार का जो बीएड का प्रवेश परीक्षा है लखनऊ विश्वविद्यालय ही करा रहा है। विश्वविद्यालय के कुलपति आलोक कुमार राय ने बताया कि बीएड परीक्षा को न सिर्फ सफल बल्कि सुरक्षित रूप से करवाना है। इसके लिए हमने योजना बनाई है कि प्रवेश परीक्षा में शामिल होने वाले सभी अभ्यर्थियों को कोविड रोधी किट दी जाएगी, यानी फेस शील्ड दी जाएगी और उसे आपको लगाना होगा ताकि आप भी सुरक्षित रहें और आपके आसपास जो छात्र हैं वो भी सुरक्षित रहें और आपके परिवार वाले सदस्य भी सुरक्षित रहें। उन्होंने बताया कि कोविड रोधी शील्ड में फेस शील्ड, दो पालियों के लिए दो मास्क, सीट और अन्य किसी चीज़ को साफ रखने के लिए नैपकिन, सैनिटाइजर आदि शामिल रहेंगे। तो सारी व्यवस्थाएं की जा रही हैं ताकि एग्ज़ाम में संक्रमण का खतरा ना रहे। बाकी बीएड की प्रवेश परीक्षा हो, टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम हो या पीईटी का एग्ज़ाम हो, परीक्षा देने के लिए कोरोना की वैक्सीन लगवाना ज़रूरी नहीं है या फिर कोविड का नेगेटिव रिपोर्ट भी आपसे नहीं मांगा जाएगा। हालांकि आप अपनी सुरक्षा के लिए वैक्सीन ज़रूर लीजिए। अभी भी कोरोना समाप्त नहीं हुआ है, तीसरी लहर की संभावना जताई जा रही है, तो बच के रहें, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करें, सैनिटाइज़र का प्रयोग करें, ज़रूरत ज़्यादा हो तभी घरों से बाहर निकलें और जमकर तैयारी करें और अपनी परीक्षा को आराम से दें। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में महत्वपूर्ण बातें। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि इसी तरह की ऑथेंटिक और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी जाती है। तो इंतज़ार ना करें, सब्सक्राइब का जो लाल रंग का बटन है उसे अभी के अभी दबा लीजिए। साथ ही साथ घंटी का जो बटन है उसके उसको दबाकर ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.